नमस्कार, आपका अपना फेवरेट यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। सीएसडी का जो भी अपडेट्स आता है हम आपको सूचित करते हैं। आज भी ऐसे ही एक अपडेट है जो कि आपको सूचित करना ज़रूरी समझा, इसलिए मैं लेके आया हूं। अगर आप इस चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो ज़रूर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अच्छा लगे तो ज़रूर शेयर एंड लाइक कीजिए। आज का जो अपडेट है ये एक लेटर इशू हुआ है 18 अगस्त 2021 को, integrated headquarter of MOD army IHQ QMG branch, यहाँ से ये लेटर जारी किया गया। लेटर का जो हेडिंग आप देख सकते हैं, purchase of grocery and liquor from any canteen. Heading से ही पता लग रहा है कि ये लेटर है कि आप कौन-कौन सा चीज़ें कौन-कौन सी कैंटीन से खरीद सकते हैं, इस विषय पर एक इंस्ट्रक्शन जारी किया गया। तो सबसे पहले है ग्रोसरी आइटम। देखिए ग्रोसरी आइटम, इसके बारे में जो पैरा टू ए में कहा गया, all authorised beneficiaries serving ESM और civilian defence employees can collect grocery from any canteen. No ERC will deny purchase of grocery to an authorised beneficiary. अगर आपके पास सीएसडी का कार्ड है तो आप इंडिया का किसी भी कोने में कहीं भी किसी भी यूआरसी से सीएसडी का ग्रोसरी आइटम खरीद सकते हैं। पर इसमें एक चीज और बताया गया, देखिए, however ESM should preferably collect grocery from the dependent canteen. हाँ, एक सर्विसमैन का एक डिपेंडेंट कैंटीन होता है, जैसे आपका स्टेशन कैंटीन है। ईएसएम के लिए एक प्रेफरेंस है कि वो अपना डिपेंडेंट जो कैंटीन है वहीं से ग्रोसरी आइटम खरीदे। अब आते हैं लिक्वर। देखिए लिकर के लिए दो अलग-अलग कैटेगरी के लिए अलग-अलग प्रोविजन है। सबसे पहला है क्या, सर्विंग पर्सनल के लिए। All serving personnel can purchase liquor from any canteen even during temporary duty और लीव। आप इंडिया का किसी भी कैंटीन से खरीद सकते हैं अगर आप सर्विंग हैं। As a serving person mostly draws liquor from his unit canteen. During leave, TD, he can draw from another canteen or from a canteen at home station. आप जब यूनिट में हैं, जब आप ड्यूटी में हैं, तब तो आप अपना यूनिट का कैंटीन से ही लेते होंगे या आसपास का कैंटीन से लेते होंगे। पर आप अगर छुट्टी पे हैं, टीडी में हैं, तो वहाँ पे जो भी कैंटीन अवेलेबल होगा वहाँ से आप खरीद सकते हैं, इसके लिए कोई मनाही नहीं है। दूसरा क्या है, देखिए ईएसएम के लिए। अब जो अनदर कैटेगरी ईएसएम के लिए है, all ESM are authorised to purchase liquor only from their dependent URC. Yes, आप केवल मात्र आपका जो डिपेंडेंट यूआरसी है आप वहीं से केवल मात्र अपना लिकर कोटा खरीद सकते हैं। जो आप जो लिकर कोटा है आप दूसरे कैंटीन से नहीं ले सकते हैं, या फिर दूसरा स्टेट में कहीं आप दूसरे जगह में गए आप घूमने गए या फिर दूसरे जगह में आप शिफ्ट हुए तो वहाँ आपको अपना कार्ड ट्रांसफ़र करना पड़ेगा, आपका डिपेंडेंट जो कैंटीन है वो चेंज करना पड़ेगा। अदरवाइज़ आप अपना ग्रोसरी आइटम तो खरीद सकते हैं कहीं भी, पर लिकर जो है आप खरीद नहीं सकते हैं। ये बहुत ही एक इंपॉर्टेंट जानकारी है, इस पर आप ध्यान रखिए और जो भी नेसेसरी एक्शन आपके लेवल पे है वो आपको लेना पड़ेगा। तो दोस्तों, इसी तरह का इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे इस चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करें। और भी बहुत सारे वेलफेयर रिलेटेड लेटर्स है, जानकारी है जो कि आप हमारा वेबसाइट से जान सकते हैं। हमारा वेबसाइट का एड्रेस है W W W dot E S M info club dot com. नमस्कार, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।